Hello students, welcome back to my channel. मेरा नाम है MeenA Malik और आपका मेरे यूट्यूब चैनल StudY LoveR पर स्वागत है। जैसा कि हमने लास्ट क्लास में स्टडी किया था सिस्टम ऑफ Unit, जिसके अंदर हमने फंडामेंटल यूनिट्स और ड्राइव्ड यूनिट्स के बारे में स्टडी किया था। अगर आपने मेरी वो वीडियो नहीं देखी तो मैं आपको उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगी, आप वहां से सर्च कर सकते हैं या फिर आप मेरे चैनल को विजिट कीजिए और वहां पे सर्च कीजिए कि 11th class physics playlist, तो आपको वहाँ पूरी playlist मिलेगी और वहाँ पे जितनी भी वीडियोस 11th class की Physics से रिलेटेड मैंने अपलोड कर रखी हैं वो सारी आप वहाँ से देख सकते हैं। तो चलिए हम बढ़ते हैं नेक्स्ट हमारे टॉपिक की तरफ। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे और बेल आइकन पर भी क्लिक करना बिल्कुल मत भूलें, जिससे आपको वीडियोस की हर नई नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो चलिए आज हम बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। तो हमने क्या देखा था कि हम फंडामेंटल यूनिट्स की हेल्प से ड्राइव्ड यूनिट्स ड्रॉ करते थे, निकालते थे, कैलकुलेट करते थे, ठीक है। और वो फंडामेंटल यूनिट्स हमारे पास सेवन थी और टू हमारे पास सप्लीमेंट्री थी, ठीक है। अगर हम यहाँ पे बात करें Volume की, तो Volume को हम ए की क्यूब लिख सकते हैं। अगर क्यूब का Volume की बात करें हम, ठीक है, Volume ऑफ क्यूब, तो यहाँ पे ए की क्यूब लिख सकते हैं। तो A into A into A, A भी क्या लेंथ है, बी भी क्या, ए भी क्या लेंथ है, और ये ए भी किसको रिप्रेजेंट कर रही है, लेंथ को, ठीक है। तो मीन्स इसकी भी जो unit है सेंटीमीटर है, इसकी unit भी सेंटीमीटर है, इसकी भी unit सेंटीमीटर है, या फिर ये मान लो इसकी unit भी मीटर है, इसकी unit भी मीटर है और इसकी भी unit मीटर है। तो इसका मतलब ये तीनों हमें किसको रिप्रेजेंट कर रही है, लेंथ को। लेंथ फंडामेंटल जो unit है उसको रिप्रेजेंट कर रही है। तो लेंथ को हम एल एल से रिप्रेजेंट कर देंगे, तो यहाँ से हमारे पास क्या आएगा, एल की क्यूब आएगा। और अब यहाँ पे क्या है हमारे पास, ना तो टी का कोई रोल है ना एम का कोई रोल है। यहाँ पे एम किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, मास को। एल किसको रिप्रेजेंट कर रहा था, लेंथ को। और जो हमारे टी है वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, टाइम को। अब यहाँ तो सिर्फ किसका रोल है, लेंथ का रोल है। तो हम क्या करेंगे, एम को जीरो की फॉर्म में Power में और टी की Power भी जीरो रिप्रेजेंट कर देंगे और इसको इस ब्रैकेट के अंदर बंद कर देंगे हम, ठीक है। तो ये क्या है हमारा, ये हमारा डायमेंशनल है, डायमेंशन है एक Physical क्वांटिटी का। अगर हम इसको एक्सप्लेन करें, डिफाइन करें कि हमारी जो डायमेंशंस होती हैं Physical क्वांटिटी के, उसको कैसे डिफाइन कर सकते हैं, तो dimension of physical quantity can be represented in the form of power of unit of mass, length and time. जो unit है हमारी मास की, लेंथ की और टाइम की, अगर हम उसको Power की फॉर्म में रिप्रेजेंट करें तो वो हमें क्या देती है, ड्राइव्ड unit देती है। उसी को हम डायमेंशन ऑफ Physical क्वांटिटी बोलते हैं। जैसे हमने क्या किया, फंडामेंटल यूनिट्स यहाँ कौन सी थी, लेंथ थी। लेंथ को कौन रिप्रेजेंट करेगा, सेंटीमीटर। अगर हम इसको Power की फॉर्म में रिप्रेजेंट करें सेंटीमीटर क्यूब, तो ये हमें क्या मिल गई, ये हमें ड्राइव्ड unit, जो Physical क्वांटिटी है उसकी ड्राइव्ड unit हमें यहाँ से मिल गई, ठीक है। इसको हम बोलते हैं डायमेंशन ऑफ Physical क्वांटिटी। अगर हम यहाँ बात करें डायमेंशनल फॉर्मूला और डायमेंशनल इक्वेशन की, जो हमारे पास डायमेंशनल फार्मूला होता है इसकी हमें ज़रूरत क्यों पड़ी, अगर हम इसके बारे में डिस्कस करें तो वो ये है कि इसकी हेल्प से हमें ये पता लग जाता है कि जो हमारी फंडामेंटल यूनिट है वो कौन कौन सी क्वांटिटी पे डिपेंड कर रही है। मींस मास पे डिपेंड कर रही है, लेंथ पे डिपेंड कर रही है, टाइम पे डिपेंड कर रही है, या फिर टेम्परेचर पे डिपेंड कर रही है, लुमिनस इंटेंसिटी पे डिपेंड कर रही है, ठीक है। और साथ में उसका वहाँ से पता लग जाता है nature of dependence. Nature of dependence का मतलब कि वो उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है या फिर इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। डायरेक्टली और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का मतलब क्या है यहाँ पे, जैसे अगर हम यहाँ पे बात करें Volume की तो Volume हमारा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है लेंथ के। और अगर हम बात करें हमारे यहाँ पे Velocity की, Velocity जो होती है हमारी मीटर पर सेकंड होती है, ठीक है। तो मीटर पर सेकंड, मीटर के लिए लेंथ, मीटर क्या है, लेंथ को रिप्रेजेंट कर रही है और सेकंड हमारे टाइम को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो Velocity के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो Velocity डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है हमारे एल के और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है टी के। मीन्स अगर हम लेंथ को बढ़ाएंगे तो Velocity बढ़ेगी, टाइम को बढ़ाएंगे तो Velocity डिक्रीज होगी। तो मीन्स ये क्या है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, एक को बढ़ाएंगे तो दूसरा इंक्रीज होगा, डिक्रीज होगा, ठीक है। और अगर यहाँ पे इनवर्स डायरेक्टली प्रोपोर्शनल की बात करते हैं तो इसको इंक्रीज करेंगे तो ये भी इंक्रीज होगा, इसको इंक्रीज करेंगे तो ये भी इंक्रीज होगा डेफिनेटली, ठीक है। तो ये होता है हमारा नेचर ऑफ डिपेंडेंस, जो ईजिली हम किसकी हेल्प से डिफाइन कर सकते हैं, डायमेंशनल फार्मूला की हेल्प से। अब हमने जैसे यहाँ पे Velocity का एग्जाम्पल लिया, अगर हम यहाँ Velocity का जो हमारा डायमेंशनल फार्मूला है वो अगर हम यहाँ पे लिखें तो क्या आएगा हमारा यहाँ पे, Velocity मीटर पर सेकंड, मीटर के लिए लेंथ और टाइम के लिए टी, तो यहाँ पे L T raise to power minus one, जब ऊपर ले आते हैं नेगेटिव आ जाती है Power. अब m यहाँ पे है नहीं तो m की Power जीरो, l की Power वन, t की Power माइनस वन, ये हमारा डायमेंशंस आ गए किसके, हमारी Velocity के, ठीक है। और नेक्स्ट है हमारे पास यहाँ डायमेंशनल इक्वेशन। अगर हम डायमेंशनल इक्वेशन की बात करें तो डायमेंशनल इक्वेशन क्या है, वो Physical क्वांटिटी अगर उसको हम इक्वेट कर दें उसके डायमेंशनल फार्मूला के तो वो क्या बन जाती है हमारी इक्वेशन। अब जैसे यहाँ Velocity है, Velocity हमने इक्वेट कर दी इस डायमेंशनल फार्मूला के, तो जो ये बन के हमारे पास तैयार हो चुकी है इसको हम बोल बोलेंगे डायमेंशनल इक्वेशन, ठीक है। डायमेंशनल इक्वेशन क्या होगी, जब हम एम, एल और टी की फॉर्म में उसको ब्रैकेट की फॉर्म में रिप्रेजेंट करके और उसको इक्वेट कर दें हमारे किसके, Velocity के, तो हमारी वो क्या बन गई, डायमेंशनल इक्वेशन बन गई। अब उसके बाद जो हमारे पास नेक्स्ट है तो अब हम क्या करेंगे, कुछ हम यूनिट्स डिस्कस करेंगे जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट होंगी, जिनके हमने जैसे लास्ट भी हमने जब सिस्टम ऑफ यूनिट्स डिस्कस किया था तो हमने उसकी यूनिट ड्राइव की थी, तो आज हम यूनिट भी ड्राइव करेंगे साथ में और उसके डायमेंशनल फॉर्मूले को भी लिखेंगे। अब जैसे अगर हम यहाँ पे बात करें Area की, तो Area का हमारा डायमेंशनल फॉर्मूला क्या होता है, Area लेंथ इंटू ब्रेथ।
या फिर ब्रेथ इंटू हाइट या फिर हाइट इंटू लेंथ। तो अब यहाँ पे लेंथ इंटू ब्रेथ लेते हैं। अगर हम रेक्टेंगल का एरिया की बात करें यहाँ पे, तो लेंथ भी एल, एल को ही रिप्रेजेंट करती है और बेस जो बी हमने ब्रेथ ले रखी है वो भी लेंथ ही होती है, ठीक है। तो अब दोनों को मिलाने के बाद यहाँ से क्या आया, एल स्क्वेयर, एल स्क्वेयर को अगर हम रिप्रेजेंट करेंगे तो ऐसे, और हमें यहाँ पे एम और एल और टी भी यूज़ करना है, तो एम की जीरो, एल का स्क्वेयर, टी की पावर जीरो, और इसको इक्वेट कर देंगे हम एरिया के इक्वल। तो ये बन गई हमारी इक्वेशन, डायमेंशनल इक्वेशन, और ये हमारे बन गए इसके डायमेंशंस। अगर हम यहाँ यूनिट की बात करें तो लेंथ को हम अगर मीटर में मेजर कर रहे हैं तो यहाँ पे हमारी एरिया की जो यहाँ पे यूनिट होगी वो क्या होगी, मीटर स्क्वायर होगी, ठीक है। ऐसे ही अगर हम यहाँ पे बात करें Volume की, तो Volume के अंदर जैसे हमने अभी देखा एल की क्यूब आएगा तो उसको हम रिप्रेजेंट कर सकते थे एम जीरो, एल थ्री और टी जीरो। और अगर हम इसकी यूनिट की sI unit की बात करें तो वो हमारी आएगी यहाँ से SI unit of volume is equal to metre cube, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे थ्री हमारे पास लेंथ है तो हमने क्या किया तीनों के लिए एक एक एम यूज़ कर लिया यहाँ पे, ठीक है, मेजर करने के लिए। अब उससे आगे है हमारे पास यहाँ पे जो आगे है Density. Density जैसे कि हमें पता है मास पर यूनिट Volume होती है, मास पर यूनिट Volume. तो अगर मास पर यूनिट Volume हम यूज़ करते हैं, मास के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, कैपिटल एम, और Volume के लिए हमने जैसे निकाला अभी एल की क्यूब, तो हमने यहाँ पे एल की क्यूब, तो ये एल की क्यूब ऊपर जाएगा तो नेगेटिव हो जाएगा। अब टी यहाँ पे है नहीं तो टी को हम रिप्रेजेंट करेंगे जीरो की पावर में, ठीक है, ऐसे करके। तो यहाँ पे हमारा जो Density है, Density के जो हमारे डायमेंशनल फार्मूला आए हैं वो क्या है, एम वन एल की पावर माइनस थ्री और टी की पावर जीरो, और जिसको हम kilogram per metre cube represent करते हैं sI unit की फॉर्म में, ठीक है। अब उसके बाद है हमारे पास स्पीड और Velocity. अब हमें पता है जो स्पीड हमारी होती है वो होती है distance divide by time, distance divide by time, और जो हमारी Velocity होती है वो होती है हमारी डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम, ठीक है। अब डिस्टेंस को भी हम लेंथ में मेजर करते हैं और टाइम को टी में मेजर करते हैं, डिस्प्लेसमेंट को भी लेंथ को एल में मेजर करते हैं और टाइम को टी में। तो यहाँ से एल टी माइनस वन और यहाँ से भी एल टी माइनस वन। अगर हम पूरे डायमेंशंस की फॉर्म में रिप्रेजेंट करें तो एम की पावर जीरो, एल की पावर वन, टी की पावर माइनस वन, सिमिलरली यहाँ पे M zero L one T minus one, ठीक है। ऐसे करके हम यहाँ पे डायमेंशंस फार्मूला निकाल सकते हैं। अब उसके बाद जो है हमारे पास ये हमारे कितने हो गए यहाँ से फाइव हो गए, ठीक है। अब हम सिक्स करते हैं। सिक्स हमारा यहाँ पे आता है जो इम्पोर्टेंट है वो है हमारा Linear momentum. अब Linear momentum की अगर हम बात करें Linear momentum हमारा यहाँ क्या होगा, मास इनटू Velocity, ठीक है, और मास इनटू Velocity होता है Linear momentum. अब यहाँ पे मास की को हम किससे रिप्रेजेंट कर रहे हैं, एम से, और Velocity का, का क्या निकाला हमने, एल टी माइनस वन, तो यहाँ एल टी माइनस वन। अगर हम इसको दोबारा रिप्रेजेंट करें Power की फॉर्म में तो एम की Power वन, एल की Power one, T minus one. और अगर हम यहाँ से sI unit निकालें, एम की जगह हम किलोग्राम लिखेंगे, एल की जगह हम मीटर लिखेंगे और यहाँ टी की जगह हम यहाँ पे माइनस सेकेंड लिख देंगे, ठीक है, raise to power minus one second की, ठीक है। तो ये हमारी क्या आई है यहाँ से Linear momentum है, जो उसके हमने उसकी sI unit भी निकाल दी और डायमेंशनल फार्मूला भी निकाल दिया। सिमिलरली अगर हम यहाँ पे आगे नेक्स्ट बात करें तो नेक्स्ट है हमारे पास Acceleration. तो अब हमें Acceleration होता क्या है वो पता है, तो Acceleration हमारा क्या रिप्रेजेंट करता है, किस चीज़, इसका फिजिकल सिग्निफिकेंट क्या होता है Acceleration का। Acceleration हमें रिप्रेजेंट करता है कि हम इस वेलो कि अगर हम किसी Velocity या स्पीड से चल रहे होते हैं तो हम कितना टाइम लेते हैं किसी डिस्टेंस को ट्रैवल करने में, ठीक है, वो हमारी Acceleration रिप्रेजेंट करता है कि हम कितनी ज़्यादा एक्सेलरेट किए हुए हैं या कितने कम हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे Acceleration किसके इक्वल है हमारी, Acceleration है हमारी equal velocity divide by time के, Velocity डिवाइड बाय टाइम। तो अब Velocity की हमें पता होना चाहिए यहाँ पे unit क्या होगी, तो Velocity की unit क्या है हमारी, जैसे अभी हमने निकाल लिया है जो डायमेंशन फार्मूला है M zero L one T minus one, तो यहाँ पे लिखेंगे एल टी माइनस वन और नीचे एक टाइम है, ठीक है, वो नीचे तो पॉजिटिव, ऊपर जाने के बाद वो भी नेगेटिव हो जाएगा, तो टी की Power माइनस वन और टी की Power minus one, base same है, Power ऐड हो जाएगी, तो यहाँ से क्या आएगा हमारा, यहाँ से आएगा टी की Power माइनस टू, जिसको हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं M one L one T minus two, ठीक है। तो ये था हमारा जो Acceleration है उसका डायमेंशनल फार्मूला। अब उसके बाद है हमारे पास, ये हमारा Acceleration का हो गया, फिर उसके बाद है हमारे पास Force का। Force हमारी किसके इक्वल होती है, मास इंटू Acceleration के। अगर हम मास इंटू Acceleration का फॉर्मूला यहाँ पे लगाते हैं तो मास का वही एल सॉरी एम और Acceleration जो अभी हमने निकाली है acceleration L T minus one, L T minus raise to power two, ठीक है, माइनस टू, तो यहाँ पे M one L one T minus two आएगा। ये हमारी क्या हो गई Force की का डायमेंशनल फार्मूला। अगर हम unit निकालें तो kilogram metre per second square, ये हमारी sI unit हो गई किसकी, Force की। इसके बाद है हमारे पास यहाँ पे Impulse. तो अब यहाँ पे हम निकालेंगे Impulse का जो हमारे पास डायमेंशंस आएंगे और उसकी sI unit. तो Impulse हमारा होता है Force इंटू टाइम।
Force into time. अब हमें, हमने फोर्स के निकाले तो फोर्स का हमारे पास क्या था, हम क्या करते हैं, अगर हमें डायरेक्ट ना भी याद हो तो हम पुराने वाले यूज़ कर सकते हैं। जैसे फोर्स का हमें पता है फॉर्मूला मास इंटू Acceleration, और यहाँ से हमारा टाइम हो गया। अब हम क्या करेंगे, मास का हमें पता है यहाँ पे हम इसके लिए हम कैपिटल एम यूज़ करते हैं, लेकिन Acceleration का हमें याद नहीं है मान लो, तो यहाँ से Acceleration हमारे किसके बराबर थी, किसके इक्वल थी हमारी यहाँ पे, वो थी हमारी Velocity डिवाइड बाय टाइम के, और यहाँ पे भी टाइम आ गया तो टाइम के साथ टाइम कैंसिल हो गया। अब यहाँ पे मास इंटू Velocity, Velocity किसके इक्वल थी हमारी, mass into distance divide by time, ये हमारी Velocity थी। डिस्टेंस को हम लेंथ में मेजर करते थे तो यहाँ पे हमने लेंथ लगा दी, टाइम को टी में, तो यहाँ M one L one T minus one. तो मीन्स अगर हमने देखा यहाँ पे कि जो हमारे Impulse का जो हमारा यहाँ पे डायमेंशन फॉर्मूला आ रहा है वो ऑलमोस्ट इक्वल है हमारे किसके, जो हमारा Linear momentum होता है उसके उसके इक्वल है, ठीक है। तो Linear momentum का और इसका हमारा इक्वल ही फॉर्मूला आया है, एम वन एल वन और टी माइनस वन। जो हमारी फोर्स थी जिसका हमारा डायमेंशनल फॉर्मूला क्या आया था, वहाँ से M one L one T minus two आया था। अब उसकी जो हमने unit निकाली थी वो थी kilogram metre per second square, और फोर्स को हम अगर sI unit की बात करें उसकी sI unit हमारी क्या होती है, न्यूटन, जिसको हम एन से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। लिख अगर कंप्लीट लिखेंगे तो स्मॉल एन से स्मॉल उसमें लिखेंगे, ठीक है, मीन्स जो हम अल्फ़ाबेट्स यूज़ करेंगे वो स्मॉल अल्फ़ाबेट्स यूज़ करेंगे, और जब हम एक सिंबल रिप्रेजेंट करेंगे तब हम कैपिटल रिप्रेजेंट करेंगे। तो ये हमारी फोर्स की sI unit है। अगर हम इसको, इस जो हमारे पास ये गिवन है डायमेंशनल फार्मूला, इसको हम इस फॉर्म में भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, किलोग्राम मीटर पर सेकंड, और इसको हम साथ में न्यूटन की फॉर्म में भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। वो कैसे, देखो यहाँ पे किलोग्राम है तो यहाँ पे किलोग्राम है, मीटर है तो मीटर है, लेकिन यहाँ पे पर सेकंड है तो यहाँ एक सेकंड की कमी है, तो हम क्या करेंगे, न्यूटन सेकंड लिख देंगे, यहाँ पे एक एक्स्ट्रा है ना, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, अगर हम इसको न्यूटन में कन्वर्ट करना हो इस चीज़ को, तो हम कैसे कन्वर्ट करेंगे। अब हमारे पास यहाँ पे क्या किलोग्राम मीटर पर सेकंड है, तो हम क्या करेंगे, सेकंड से मल्टीप्लाई, सेकंड से डिवाइड, ठीक है। अब यहाँ पे ये सेकंड जब ऊपर जाएगा तो ये इसकी Power माइनस वन है, इसकी Power भी minus one, base same power add, तो यहाँ से क्या होगा, kilogram metre per second square, और ये सेकंड हमारा ऐसे कैसा है, इस सेक इसकी जगह हम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं न्यूटन, और ये सेकंड ऐसे कैसा, तो न्यूटन सेकंड हमारी क्या बन सकती है, यहाँ से sI unit बनेगी किसकी, हमारे Impulse की। अब उसके बाद जो नेक्स्ट है हमारे पास वो है Pressure. अब Pressure किसके इक्वल होता है हमारा, फोर्स पर यूनिट Area के।
ठीक है, Force per unit area. अब फोर्स हमारी किसके इक्वल थी, जैसे अभी हमने निकाला था यहाँ से M one L one T minus two के, Area किसके था, एल स्क्वेयर के। ये एल ऊपर जाएगा तो नेगेटिव हो जाएगी इसकी Power, ठीक है, तो यहाँ से टी माइनस टू एल की Power माइनस टू। अब एल की Power वन यहाँ पे है, माइनस वन यहाँ पे है, तो जब ऐड होगी Power तो यहाँ से माइनस टू प्लस वन, तो माइनस टू में अगर प्लस वन करेंगे तो ये माइनस वन बचेगा, तो यहाँ से M raise to power one, L raise to power minus one और T raise to power minus two बचेगा, ठीक है। तो ये है हमारा जो Pressure है उसका डायमेंशन फॉर्मूला। अगर हम यहाँ से sI unit की बात करें इसकी भी, तो वो भी हम किसकी फॉर्म में निकालेंगे, न्यूटन की फॉर्म में। अब जैसे यहाँ से अगर इसको हमें क्या करना पड़ेगा, पहले हम इसको kilogram per metre per second square में कन्वर्ट कर लिया हमने इसको, ठीक है। अब हम क्या करेंगे इस इसको अब हम हम इसको कम्प्लीटली कन्वर्ट कर देंगे किसमें, न्यूटन मीटर स्क्वायर में, न्यूटन में सॉरी। तो यहाँ से क्या आएगा, हम इसको मीटर से मल्टीप्लाई करवा देते हैं, मीटर से डिवाइड करवा देते हैं। ऐसे ही हमने यहाँ पे क्या किया, सेकंड स्क्वायर तो चाहिए ही है, तो उसकी तो कोई ज़रूरत ही नहीं, वो तो है ऐसे ही इसके अंदर। तो अब यहाँ पे किलोग्राम मीटर, ये मीटर ऊपर जाएगा, मीटर की Power टू हो जाएगी यहाँ से, ठीक है। तो अब हमारा यहाँ पे मीटर पर मीटर स्क्वायर बनेगा यहाँ से तो, ठीक है। और यहाँ पे हमारे पास सेकंड स्क्वायर और ये मीटर हमारा ऐसे कैसा। अब हम क्या करेंगे, जो ये वो हमारा फॉर्मूला है इसको एक साइड में इकट्ठा कर लेंगे। तो यहाँ से kilogram metre per second square तो अलग आ गया, अब रह गया ये पर मीटर स्क्वायर, इसको हमने साइड में रख दिया, ठीक है। अब जो ये kilogram metre per second square था हमने यहाँ पे न्यूटन रख दिया और यहाँ पे पर मीटर स्क्वायर रह गया। तो ये हमारी जो sI unit आ चुकी है ये किसकी है, Pressure की sI unit है। और Pressure की sI unit पास्कल भी होती है, ठीक है। हम पास्कल पे में भी मेजर कर सकते हैं Pressure को, एटमॉस्फेरिक Pressure भी होता है, ठीक है। तो वो बहुत सारे टोरर की फॉर्म में भी हम मेजर कर सकते हैं। हमने पीछे पढ़ी भी थी बहुत सारी यूनिट्स जब स्टार्टिंग में हम सिस्टम ऑफ यूनिट भी पढ़ रहे थे, ठीक है। तो I hope कि आपको वो सब याद होगी अगर आपने मेरी वीडियोस देख ली होगी। अगर नहीं देखी हो तो अभी भी आप जाके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक देख सकते हो 11th क्लास की Physics का, और वहाँ से आप विजिट कर सकते हो, ठीक है। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन पर भी क्लिक करना बिल्कुल मत भूलें, जिससे आपको मेरी वीडियोस की हर नई नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो चलिए अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। तो नेक्स्ट पॉइंट है हमारे यहाँ पे Work डन। अब हमारा Work किसके इक्वल होता है, Work होता है हमारे Force इंटू डिस्टेंस, कि हमें हमने कि, जब कितने Force अप्लाई की तो उसने जो ऑब्जेक्ट है उसने कितनी डिस्टेंस ट्रैवल कर ली, तो उसने कितना काम कर लिया, ठीक है। तो Force का हमें पता है, जैसे हमारे पास क्या है M one L one T minus two है, और डिस्टेंस को हम एल से रिप्रेजेंट करते हैं। अब एल की Power वन ये थी, वन ये थी, तो मिला के कितनी होगी यहाँ से एल की Power टू माइनस टू। अगर हम इसको किलोग्राम की फॉर्म में चेंज करें, किलोग्राम Metre square per second square, ये भी हो सकती है इसकी यूनिट। अगर हम इसको न्यूटन की फॉर्म में कन्वर्ट करना चाहें तो क्या बनेगी, किलोग्राम मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो यहाँ से आएगा kilogram metre per second square, और एक मीटर जो हमारा बच जाएगा उसको हम यहाँ लिख सकते हैं, तो ये न्यूटन मीटर भी हो सकती है। और अगर हम और देखें इसकी नई यूनिट तो वो क्या हो सकती है, हम जो Work डन होता है उसको हम जूल में भी मेज़र करते हैं, ठीक है। तो अगर हम sI unit की बात करेंगे तो उसकी sI unit हमारे पास क्या है, जूल है, ठीक है। अगर कोई पूछे sI unit of work क्या है तो जूल, और अगर sI unit of Force पूछे तो न्यूटन, ठीक है। तो ये हमारी क्या थी, यहाँ पे sI unit थी Work डन की। अगर हम अब हम यहाँ पे बात करें एनर्जी की, तो एनर्जी की हमारे पास कितनी यूनिट आएगी, तो एनर्जी होती है वो होती है Work डन के इक्वल, जितना हम काम करते हैं वही हमारी एनर्जी होती है, ठीक है। तो वो ऑलमोस्ट सेम ही आएगा हमारे पास, यही M one L two T minus two dimension formula आएगा, और ये जो इसकी यूनिट है वो जूल ही आएगी हमारे पास, ठीक है। अब उसके बाद है हमारे पास मोमेंट ऑफ इनर्शिया। तो moment of inertia, moment of inertia भी हमारे किसके इक्वल होता है, Work डन के इक्वल ही होता है, जो Force इंटू डिस्टेंस के बराबर उसका फॉर्मूला होता है, ठीक है। अगर हम जब हम उसको कैलकुलेट करते हैं तो इसकी भी हमारी जो यूनिट आएगी, जो फॉर्मूला आएगा डायमेंशन फार्मूला वो भी सेम आएगा, और जो यूनिट आएगी वो हमारी क्या आएगी यहाँ पे न्यूटन मीटर आएगी, जूल नहीं आएगी, ठीक है। क्योंकि ऐसा यूनिट है जो जूल है ना वो सिर्फ Work डन और एनर्जी की है, ये इसकी नहीं है मोमेंट ऑफ इनर्शिया की। वो हम किस फॉर्म में, जो हमने यहाँ पे निकाली थी न्यूटन मीटर, उसकी फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हैं। तो ऐसा यूनिट ऑफ अगर मोमेंट ऑफ इनर्शिया पूछे तो वो क्या आएगी हमारी न्यूटन मीटर आएगी। अब नेक्स्ट जो हमारे पास है, नेक्स्ट और लास्ट, वो हमारे पास है Power, ठीक है। अब Power किसके इक्वल होता है, Work done divide by time के। अगर Work done divide by time के इक्वल है हमारा, तो Work डन की जो डायमेंशन फार्मूला है वो हमारा M one L two T minus two है, और अगर टाइम का देखें तो टी है, तो ये टी ऊपर जाएगा तो negative M one L two T minus three, तो ये हमारा डायमेंशन फार्मूला आएगा। अगर हम यहाँ से बात करें इसकी यूनिट की, तो यहाँ पे किलोग्राम मीटर स्क्वायर और पर सेकंड क्यूब ये भी बन गई, लेकिन इसकी जो sI unit होती है Power की वो हमारी क्या होती है, वाट, ठीक है। जो sI unit है हमारी Power की वो क्या होती है, वाट। तो आज के लिए इतना ही। I hope कि आपको अच्छे से समझ में आया हो, और अगर आपको समझ में नहीं आया, कोई क्वेरी है इससे रिलेटेड, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। अगर आपको कोई प्रॉब्लम है, कोई पॉइंट समझ नहीं आया, तो आप इसको रिपीट करके भी देख सकते हो। I hope कि आपको दोबारा सुनने में, रिपीट करके देखने में क्लियर हो जाएगा। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर भी क्लिक करना बिल्कुल मत भूलें, जिससे आपको मेरी वीडियोज़ की हर नई नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, ऑल द बेस्ट।